सभी स्टूडेंट का स्वागत है Tez Education पर। तो हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं paryavaran अध्ययन। तो paryavaran अध्ययन के कई सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं बार बार। तो देखें आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या? अनुशासन बनाए रखना, केवल परीक्षा करवाना, केवल प्रश्न पत्र बनवाना, अधिगमकर्ता की उपलब्धि जानना एवं सुधार लाना। तो मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? अधिगमकर्ता की उपलब्धि जानना एवं सुधार लाना मूल्यांकन का होता है मुख्य उद्देश्य। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी क्रिया विज्ञान शिक्षण में पाठ्य सहगामी है? बताना बच्चों। तो विज्ञान क्लब है, श्रव्य दृश्य सामग्री है, पाठ्य पुस्तक है और श्याम पट्ट है। तो निम्न में से कौन सी क्रिया विज्ञान शिक्षण में पाठ्य सहगामी है? तो विज्ञान क्लब है, कौन सा है? विज्ञान क्लब। विज्ञान क्लब क्रिया विज्ञान शिक्षण में क्या है? पाठ्य सहगामी है। क्या है? पाठ्य सहगामी है। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है? पानी में से अशुद्धि, दही से मक्खन, गेहूं से छोटे कंकर आदि को अलग करने की क्रिया को क्या कहा जाता है? मिश्रण, पृथक्करण, छानना, उद्पातन। बताएं ऊर्ध्वपातन कहा जाता है या छानना या पृथक्करण या मिश्रण। तो पानी में से अशुद्ध, दही से मक्खन, गेहूं से छोटे कंकर आदि को अलग करने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है पृथक्करण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पृथक्करण कहा जाता है। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है? निम्न में से कौन सा कथन है सही? श्रव्य द्रव्य दृश्य सामग्री छात्रों के लिए उपयोगी है। चार्ट एवं ग्राफ श्रव्य दृश्य सामग्री है। चार्ट का प्रयोग केवल सामाजिक विज्ञान में किया जाता है। शिक्षण में कुशलता के लिए श्रव्य दृश्य सामग्री महत्वपूर्ण नहीं है। तो निम्न में से कौन सा कथन है सही? तो श्रव्य दृश्य सामग्री छात्रों के लिए उपयोगी है, यही कथन बिल्कुल सही है। श्रव्य दृश्य सामग्री क्या है? छात्रों के लिए उपयोगी है। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन, परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेनी चाहिए। इस प्रारंभिक जांच को क्या कहा जाता है? परीक्षण की योजना बनाना, परीक्षण की तैयारी, पायलट स्टडी, अंतिम प्रारूप। तो इसको कहा जाता है पायलट स्टडी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पायलट स्टडी कहा जाता है। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश राजस्थान के जैसलमेर, बीकानेर तथा श्री गंगानगर जिलों से अलग हुआ है? गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा और पाकिस्तान। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश राजस्थान के जैसलमेर, बीकानेर तथा श्री गंगानगर जिलों से लगा हुआ है? क्या है? लगा हुआ है, जिलों से लगा हुआ है। तो आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान लगा हुआ है। कौन सा देश लगा हुआ है? पाकिस्तान। या राजस्थान के कुछ क्या थे? जिले थे। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, प्रथम कृत्रिम उपग्रह का नाम क्या था? भास्कर था, आर्यभट्ट था, रोहिणी था, एडुसेट था। तो प्रथम कृत्रिम उपग्रह का नाम क्या था? आर्यभट्ट था। प्रथम कृत्रिम उपग्रह का नाम था आर्यभट्ट था। ध्यान रखें सभी बच्चे। देखो भैया, अब देख लें अगला क्वेश्चन, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस? 21 मई, 27 मई, 5 जून, 14 नवंबर। तो 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस को मनाया जाता है। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, जलीय जंतु में श्वसन होता है, फेफड़ों द्वारा होता है, पुस्तक फुफ्फुस द्वारा, वायुकोश द्वारा, गलफड़ों द्वारा। तो जलीय जंतुओं में श्वसन होता है, गलफड़ों द्वारा होता है। जलीय जंतु में श्वसन होता है, गलफड़ों द्वारा होता है। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, वातावरण के अनुरूप पौधों एवं जंतुओं में पाए जाने वाली शारीरिक लक्षणों को क्या कहा जाता है? बताएं सभी। वातावरण के अनुरूप पौधों एवं जंतुओं में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षणों को क्या कहा जाता है? अनुकूलन, परजीविता, रूपांतरण और इनमें से सभी या उपरोक्त सभी बताएं। तो अनुकूलन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अनुकूलन। वातावरण के अनुरूप पौधों एवं जंतुओं में पाए जाने वाली शारीरिक लक्षणों को कहा जाता है अनुकूलन कहा जाता है। कई बार पूछा जा चुका है यह क्वेश्चन। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, हमारे राज्य का पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में है स्थित? तो सवाई माधोपुर है, अलवर है, भरतपुर है, उदयपुर है। हमारे राज्य का पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो भरतपुर में स्थित है। हमारे राज्य का पक्षी अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? तो वह है भरतपुर में स्थित है। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन वायु के संबंध में सही नहीं है? तो वायुयान उड़ते हैं, वायु में भार होता है, वायु स्थान घिरती है, वायु में रंग होता है। क्या है इसका सही विकल्प है? वायु में होता है रंग होता है। क्या होता है? वायु में होता है रंग। सही नहीं है। क्या नहीं है? सही नहीं है। तो वायु में होता है रंग होता है। क्या होता है? वायु में रंग होता है।
अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन है, देखें सभी बच्चे, घड़ी की स्प्रिंग में संग्रहित ऊर्जा है, कौन सी है संग्रहित ऊर्जा? यांत्रिक ऊर्जा है, ऊष्मा ऊर्जा है, प्रकाश ऊर्जा है, विद्युत ऊर्जा है। तो घड़ी की स्प्रिंग में संग्रहित ऊर्जा कौन सी है? तो वह है यांत्रिक ऊर्जा है। क्या है? यांत्रिक ऊर्जा है। घड़ी की स्प्रिंग में संग्रहित ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, पीने के पानी में रोगाणुनाशक डालते हैं, क्या डालते हैं? पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन, पोटेशियम क्लोराइड तथा क्लोरीन, सोडियम क्लोराइड तथा ऑक्सीजन, पोटेशियम सल्फाइड तथा क्लोरीन। तो पीने के पानी में रोगाणुनाशक क्या डालते हैं? तो देखें बच्चे, पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोली, क्लोरीन डालते हैं पीने के पानी में, एंटीबायोटिक है एक तरीका से रोगाणु नष्ट हो जाए। तो देखो पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन का मिश्रण डालते हैं। क्या डालते हैं? पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन का मिश्रण। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, छोटी माता एवं रेबीज रोग का कारण क्या होता है बताना स्टूडेंट। बढ़िया क्वेश्चन है। छोटी माता एवं रेबीज रोग का कारण वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, निमेटोड। तो वायरस होता है। छोटी माता एवं रेबीज रोग का जो कारण होता है ना, वह होता है वायरस होता है। क्या होता है? वायरस। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन है, जब हम भोजन करते हैं एवं पाचन होता है, इस पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण होता है आमाशय की दीवार से, छोटी आंत की दीवार से, बृहद आंत की दीवार से, यकृत में। तो इसका सही विकल्प है कौन सा? छोटी आंत की दीवार से होता है। जब हम भोजन करते हैं एवं पाचन होता है तो इस पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण छोटी आंत की दीवार से होता है। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन, पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में निम्न आवश्यक होते हैं। क्या आवश्यक होते हैं? ऑक्सीजन, जल, उस जल, सूरज एवं प्रकाश एवं पर्ण रहित है। उसके बाद में है ऑक्सीजन, शर्करा, सूर्य का प्रकाश एवं जल है। और कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्ण रहित है। और आप लोग देखें कार्बन डाइऑक्साइड, शर्करा, जल एवं सूर्य का प्रकाश है। तो प्यारे बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्ण हरित है, बिल्कुल, जो कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में आवश्यक होते हैं तत्व। ठीक है ना बच्चों, इस चीज़ का रखना है ध्यान। यदि मान लो देखो यह होती है सिक्स सी ओ टी, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड की जब आप लोग जल से क्रिया कराओगे ना, बिल्कुल प्रकाश की उपस्थिति में, काय की उपस्थिति में? प्रकाश की उपस्थिति में, और पर्णहरित, बिल्कुल पर्णहरित की उपस्थिति में, बिल्कुल। तो यहाँ पे बनेगा देखो बच्चों C six H twelve O six और जल अलग हो जाएगा सिक्स एच टू ओ और बनेगा इसमें सिक्स ओ टू ऑक्सीजन निकल जाएगी। यह होता है रासायनिक सूत्र और रासायनिक क्रिया।
अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तैंतीस डिग्री सेल्सियस, अड़तीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। तो मानव शरीर का सामान्य जो तापमान होता है ना, वह होता है लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस। यदि आप केल्विन में बात करोगे तो 310 होता है केल्विन, ठीक है ना स्टूडेंट। यदि आप लोग केल्विन में बात करोगे तो 310 केल्विन होता है। यदि यदि डिग्री सेल्सियस में बात करोगे क्या स्टूडेंट, यदि डिग्री सेल्सियस में तो सैंतीस डिग्री, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होता है। यह क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा जा चुका है, तो इस चीज़ का भी सभी बच्चों को रखना है ध्यान। उदयपुर तथा भीलवाड़ा जिले में मिलने वाले खनिज हैं कौन से? बांरा है, भरतपुर है। देखो बताएं <clears throat> यह खनिज दिए गए हैं, उदयपुर तथा भीलवाड़ा में मिलने वाले खनिज हैं। तो आप हमें बताएं कि इसमें से कौन कौन से हैं। देखो जस्ता है बिल्कुल, और सीसा है, चांदी है, तांबा है। जस्ता, जिप्सम, गार्नेट एवं तांबा, सीसा, चांदी, टंगस्टन, तांबा, चांदी, रॉक फास्फेट, टंगस्टन एवं जिप्सम। तो क्या पूछा जा रहा है, उदयपुर तथा भीलवाड़ा जिले कौन से खनिजों के लिए है प्रसिद्ध? तो देखो सीसा बिल्कुल कॉमन है सब में, जस्ता, सीसा, चांदी, बिल्कुल राजस्थान में चांदी भी पाई जाती है, सीसा भी है, तांबा भी है, जस्ता भी है। तो इसका ये विकल्प हो चुका है कि जस्ता, सीसा, चांदी एवं तांबा, ठीक है बच्चों। अब आओ अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, अति महत्वपूर्ण है, राजस्थान के किस जिले में पेट्रोलियम निकाला जाता है? बारां, भरतपुर, जोधपुर, बाड़मेर। तो राजस्थान के कौन से जिलों में, कौन सा जिला है जिसमें पेट्रोलियम निकाला जाता है? तो बाड़मेर है। कौन सा है? बिल्कुल बाड़मेर है। तो बाड़मेर जिले से क्या है, पेट्रोलियम निकाला जाता है। <coughs> देखो बाड़मेर जो जिला है ना, इसका एक क्षेत्र है, उस क्षेत्र का नाम क्या है? मंगला क्षेत्र है, मंगला क्षेत्र है, ठीक है ना बच्चों, मंगला क्षेत्र बिल्कुल। इसमें देखो कंपनी है कौन सी? केयर्स इंडिया। कौन सी कंपनी है? केयर्स इंडिया द्वारा पेट्रोलियम पदार्थ की क्या की जाती है? रिफाइनरी, रिफाइनरी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? रिफाइनरी बोला जाता है पेट्रोलियम पदार्थों को निकालने को, रिफाइनरी की जाती है, ठीक है ना बच्चों। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन।
चंद्र ग्रहण होता है जब, कब होता है चंद्र ग्रहण? पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होता है। चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य के बीच होता है। सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच होता है। पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा सीधी रेखा में होते हैं तो चंद्र ग्रहण होता है। पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होता है। क्या? पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होता है। चंद्र ग्रहण पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होता है। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय पशु है क्या? मोर है, शेर है, बाघ है, चिंकारा है। तो राष्ट्रीय पशु क्या है बच्चों? तो बाघ है। राष्ट्रीय पशु है बाघ है, बाघ। ध्यान रखें सभी स्टूडेंट के राष्ट्रीय पशु है बाघ। अब देख लें आप लोग अगला क्वेश्चन, सूर्य नगरी नाम है किसका है? सूर्य नगरी नाम जयपुर का, जैसलमेर का, बाड़मेर का, जोधपुर का। तो सूर्य नगरी नाम है जोधपुर का है। किसका है सूर्य नगरी नाम? जोधपुर का है बच्चों। सूर्य नगरी नाम है जोधपुर का। कितना प्यारा सा क्वेश्चन था। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन है सही? एकल परिवार में दहेज प्रथा सामान्य बात है। एकल परिवार में बाल श्रम सामान्य बात है। दहेज प्रथा तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयाँ हैं। दहेज प्रथा तथा बाल श्रम शहरों में सामान्य बात है। तो देखें बच्चों, दहेज प्रथा तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयाँ हैं, तो यह क्या है? इनमें से कौन सा कथन सही है? दहेज तथा बाल श्रम सामाजिक हैं बुराइयाँ, क्या हैं? सामाजिक बुराइयाँ हैं। अब देखें आप लोग अगला क्वेश्चन, मानव शरीर हड्डियों का ढांचा मात्र रह जाता है, इसका कारण है क्या? तो लंबे समय तक तंबाकू ग्रहण करने से, लंबे समय तक शराब का सेवन करने से, परिवार के लोगों द्वारा नशा करने से, परिवार के लोगों द्वारा तंबाकू ग्रहण करने से तो मानव शरीर हड्डियाँ का ढांचा मात्र रह जाता है। इसका कारण है क्या? तो क्या है? लंबे समय तक शराब का सेवन करने से, बिल्कुल लंबे समय तक शराब का सेवन करने से मानव शरीर हड्डियों का ढांचा मात्र रह जाता है। बिल्कुल सही बात है, मतलब बिल्कुल दुबला पतला सा हो जाएगा, ठीक है। केवल हड्डियां हड्डियां दिखाई देती हैं शरीर में, जो कि ज़्यादा एल्कोहल का सेवन करते हैं, मतलब ज़्यादा दारू का सेवन करते हैं। अब देखें अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री घर बनाने में काम नहीं आती? तो सीमेंट है, लोहा है, पत्थर है, स्कूटर है। तो बिल्कुल सबको दिख रहा है कि स्कूटर, स्कूटर आता नहीं है काय के लिए, घर बनाने के लिए उपयुक्त नहीं होता। स्कूटर क्या है बच्चों? परिवहन का साधन है। आपको पता होगा स्कूटर पुराने ज़माने में एक साइड इंजन होता था, पीछे की साइड तो एक साइड ज़्यादा झुकाव रहता था, मतलब गिर जाता था बहुत जल्दी। परिवहन का साधन होता है स्कूटर, इस चीज़ को ध्यान रखो। अब देखें अगला क्वेश्चन, ऊन प्राप्त होती है, तो ऊन प्राप्त होती है भेड़, ऊँट एवं थाक के बालों से, भेड़, शेर एवं ऊँट के बालों से, ऊँट, हाथी एवं खरगोश के बालों से, गाय, बकरी एवं भेड़ के बालों से। तो बंद क्या है? ऊन प्राप्त होती है, तो ऊन भेड़, ऊँट एवं थाक के बालों से प्राप्त होती है ऊन।
भेड़ ऊन तथा ये है याक होगा बेटा, याक है, याक के बालों से। क्या है यह? याक है, याक के बालों से प्राप्त होती है। अब देख लें अगला क्वेश्चन। देखो बच्चों, बंदर, शेर तथा चूहे के घर क्रमशः घोंसला, पेड़ एवं गुफा हैं। गुफा, बिल एवं पेड़, पेड़, गुफा एवं बिल। तो देखें बच्चों, बंदर का जो घर होगा ना वह होता है पेड़, शेर का होता है गुफा, चूहे का होता है बिल, मतलब यही विकल्प है इसका। ठीक है ना स्टूडेंट, यही विकल्प है, पेड़, गुफा एवं बिल बंदर, शेर तथा चूहे के घर क्रमशः होते हैं। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास के सभी क्वेश्चन हो चुके हैं कंप्लीट, ध्यान रखें। तो सभी स्टूडेंट इस क्लास को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा करें शेयर। और आप हमारा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और Tez exam app play store से डाउनलोड कर लें। यहाँ पे आप लोगों के लिए फ्री में टेस्ट वर्ग तीन के लिए उपलब्ध है। ठीक है बच्चों, तो अब हम क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।